प्यारे बच्चों और दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों के सामने बहुत ही शानदार यूनिक क्वेश्चन लेकर के आया। इसमें दोस्तों आप लोगों को यूनिक क्वेश्चन मिलेगा, बहुत ही शानदार शानदार। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा, फिगर से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, इससे रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन लेकर के आए। मिसिंग नंबर का भी दो तीन क्वेश्चन देखने को मिलेगा, venndiagram का क्वेश्चन है, इसके अलावा और भी बहुत सारे प्यारे प्यारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर आप SSC, railway, bank, UP police constable और भी बहुत सारे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। या ये part 26 है, इससे पहले पार्ट 25 बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी की लिंक मिल जाएगी, जाकर के चेक कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, देरी न करते अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन फिगर वाला है, इसमें क्या है, क्या चीज़ है, इसके कंसेप्ट को हम समझेंगे, उसके बाद सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें एक प्रश्न आकृति दी रहेगी, ये आपकी प्रश्न आकृति है और ये चार जो है उत्तर आकृतियाँ हैं, एक दो तीन चार। तो प्रश्न आकृति में जो डाट दिया हुआ है, आपको डाट एक दिख रहा होगा ब्लैक कलर का, तो वो कह रहा है कि जो डाट दिया हुआ है, जिस तरीके से प्रश्न आकृति में हमने डॉट को डाला है, लगाया है, ऐड किया है, उसी तरीके से वैसा ही फिगर हमें चारों में से ढूंढना है कि उस डॉट को लगाएं तो क्या चीज़ डॉट को कैसे लगाएं। ये आपके दिमाग में क्वेश्चन उठ रहा होगा, आखिर किस तरीके से इसको लगाया गया। तो इसमें देखिए, इसमें हमें नोट क्या चीज़ करना है उसको ध्यान से देखिए। अगर आप देखेंगे तो ये सर्किल बना हुआ, जैसे venndiagram में नहीं बना रहता फिगर सेम, अगर उसको जानते हैं ना तो इसको समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। venndiagram का ये समझ लीजिए मामला है, ये सर्किल बना है और ये आपका त्रिभुज बना है और ये आपका चतुर्भुज बना है। तो जहाँ पे डाट अगर दिखाई दे रहा होगा उसमें आप सर्किल का भी पोर्शन आ रहा होगा, त्रिभुज वाला भी हिस्सा आ रहा होगा और चतुर्भुज वाला, यानी कि तीनों का कॉम्बिनेशन वहाँ पे दिख रहा होगा, तीनों का, तीनों जहाँ मिल रहे हैं वहीं पे डॉट लग गया है। तो अब उत्तर आकृति में हमें ऐसी आकृति चुनना है कि जहाँ पे तीनों का कॉम्बिनेशन हो, इसी हिसाब से एकदम ऐसे ही सेम टू सेम उसमें हम डाट को रख सकें। अब कहेंगे कैसे, कैसे चुनेंगे। अब यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो सिर्फ सर्किल और त्रिभुज ही मिला हुआ है इस फिगर में, यहाँ पे चतुर्भुज नहीं मिला हुआ। और यहाँ पर जहाँ चतुर्भुज मिला हुआ है वहाँ पे सर्किल और चतुर्भुज सिर्फ मिला हुआ है, त्रिभुज नहीं मिला हुआ है, यानी इसमें तीनों का कहीं कॉम्बिनेशन नहीं दिख रहा होगा, तो इसमें हम नहीं रख सकते। अच्छा चलिए दूसरा अगर आप देखते हैं तो देखिए त्रिभुज इस तरीके से बना है और ये अगर आप पोर्शन देखते हैं, ये वाला कलर थोड़ा सा चेंज कर दो, ये वाला, ये वाला अगर पोर्शन आप देखते हैं तो इसमें आप त्रिभुज भी आ जाएगा, सर्किल भी आ जाएगा और चतुर्भुज भी आ जाए। तो यहाँ पे हम रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम डॉटेड को रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको मैं थोड़ा साफ कर देता हूँ कैसे हम डॉटेड को रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर हम डॉटेड को यहाँ पर रख दें, यहाँ पे ए ये, ये आपका आ गया। देखिए ये जो डॉटेड मैंने बनाया है उस हिस्से को देखिए, उसमें चतुर्भुज भी आ रहा है, त्रिभुज भी आ रहा है, सर्किल भी आ रहा है। तो हमें सेम प्रश्न आकृति के हिसाब से ही चलना है। उसमें तीनों पोर्शन आ रहा था, तीनों का कॉम्बिनेशन जहाँ मिल रहे थे वहीं पे डॉट है, तो ऐसा ही फिगर हमें चुनना है जिसमें तीन। अब कहेंगे कि आगे भी तो हो सकता है, आगे अगर देखें तो दोस्तों ये सर्किल है, ठीक है, इसमें आप देखेंगे तो ये आपका त्रिभुज है, त्रिभुज और सर्किल मिल रहे हैं, जहाँ चतुर्भुज मिल रहा है वहाँ पे उतना हिस्सा ही नहीं मिल रहा है कि उसमें आप डॉटेड को रख सकें। देखिए एकदम थोड़ा सा यहाँ पे पोर्शन आपको दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके दिखा दे रहा हूँ, ये पोर्शन ये तो उसमें कहाँ से रख पाएंगे। और यहाँ पर देखेंगे तो त्रिभुज और सर्किल मिल रहे हैं या त्रिभुज और चतुर्भुज मिल रहे हैं, तो सिर्फ ऑप्शन टू ऐसा है जिसमें हम डॉटेड को उस हिसाब से तीनों के कॉम्बिनेशन को यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है, option two is the right. एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, थोड़ा सा इससे जटिल है ताकि सारे डाउट क्लियर हो जाए। देखिए इसमें क्या है, चार फिगर दिया हुआ, चार दिया जाए पाँच दिया जाए, कुछ भी दिया जाए, बस लॉजिक को समझना है दोस्तों, तरीका मालूम रहेगा तो आप सेकेंडों में कर लेंगे। अब देखिए इसको ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एक प्रश्न आकृति में आपको आयत दिख रहा होगा, कहेंगे ठीक है, और ये आपका सर्किल दिख रहा होगा। अब जो ये डाट इसमें दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए डाट दिख रहा है, वो आयत और सर्किल में सिर्फ मिला हुआ है, आयत और सर्किल के हिस्से में मिला हुआ है, त्रिभुज से वो टच नहीं कर रहा है, त्रिभुज का हिस्सा उससे अलग है डाट से, डाट वाला हिस्सा जो है सिर्फ आयत ये जो है और ये सर्किल जो घुमा हुआ है यहाँ पे डाट वाला हिस्सा दिख रहा है। चलिए ठीक है, यानी कि हमें एक डाट वाला एक दो डाट दिख रहा है, पहला एक डाट हमें वो ढूंढना है जो कि आयत और सर्किल में हम पुट कर सके, उस टाइप का मिलता जुलता फिगर हो। और दूसरा जो डाट बना हुआ है यहाँ पे, तो उसमें देखिए आपका त्रिभुज भी है और सर्किल भी है और चतुर्भुज भी है, यानी इसमें तीन फिगर है लेकिन आयत उसमें नहीं है। तो सबसे पहले हम आयत वाला डाट ढूंढेंगे कि कैसे रख सकते हैं, सिर्फ सर्किल और आयत जिसमें मिल रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आयत वाला जो हिस्सा है उसमें सर्किल भी है, त्रिभुज भी है, तो ये इसमें तो ये पहला वाला डाट हम रख ही नहीं सकते, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। अब दूसरा वाला देखें तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों, ये आपका जो आयत है तो इसमें आपका त्रिभुज भी आ जा रहा है और सर्किल भी आ जा रहा है। इस वाले पोर्शन पे अगर ध्यान दें तो, तो इसमें भी त्रिभुज आ रहा है, तो ये भी नहीं रख सकते, ठीक है। अभी सिर्फ पहला लेकर के चलेंगे, उसी में ही आपका आंसर आ सकता है। अब यहाँ पर अगर देखें ये आपका आयत है, ठीक, क्लियर है। इसमें अगर इस सर्किल वाले हिस्से को देखें तो यहाँ पे आपको यहाँ पे इधर और इधर दोनों आयत और सर्किल का हिस्सा सिर्फ मिलता हुआ दिख रहा है, जिसमें न चतुर्भुज है ना त्रिभुज है। वहाँ पे आप डाट को कहीं रख सकते हैं। पहले फॉर एग्जांपल मैं रख करके दिखा देता हूँ। देखिए आप इसमें डाट को यहाँ पे रख सकते हैं, ये यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी रख सकते हैं या फिर जो है यहाँ पर भी रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये ऐसा हिस्सा है आपका, ये वाला थोड़ा सा मैं इसको देखिए ये या ये हिस्सा ऐसा है दोनों तरफ, जिसमें क्या है सिर्फ सर्किल और आयत है। तो लेकिन आगे वाला जो है जिसमें सर्किल त्रिभुज और चतुर्भुज, ये दूसरा वाला जो है डाट क्या वो रख सकते हैं कि नहीं? देखिए इसमें रख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल नहीं रख पाएंगे। क्यों नहीं रख पाएंगे? अगर आप देखें तो ये आयत जो घिरा हुआ है, ये आयत जो घिरा हुआ है दोस्तों, इस आयत को देखिए, इस आयत के अंतर्गत ही आपका जो सर्किल वाला हिस्सा और त्रिभुज वाला हिस्सा और चतुर्भुज वाला हिस्सा आ रहा है, यानी उसमें आयत भी आ जा रहा है। और यहाँ पे जो डॉटेड था उसमें आयत वाला हिस्सा नहीं आ रहा है, देखिए इधर है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, दूसरा वाला बिंदु इसमें नहीं रख पाएंगे। तो फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, एग्जाम में बैठे उस पर टिक लगा के आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन चेक कर लेते हैं इसको हम कैसे होगा। अगर आप पहले सर्किल और आयत वाला हिस्सा ढूंढिए तो यहाँ पे देखिए ये सर्किल है और ये आयत वाला हिस्सा यहाँ पे, यानी यहाँ पे एक डाट हम रख सकते हैं, यहाँ पे डाट रख देंगे तो आपका सर्किल और आयत सिर्फ मिल रहा है वहाँ पे। अब दूसरा हमें ऐसा फिगर ढूंढना है जिसमें आयत ना हो, सर्किल, त्रिभुज और चतुर्भुज का कॉम्बिनेशन सिर्फ हो। तो देखिए वो भी हिस्सा आपको मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप देखते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यानी कि अगर हम यहाँ पे डाट रख दें तो आपका क्या होगा, जिस पर सिर्फ जो है सर्किल, त्रिभुज और चतुर्भुज वहाँ पे मिल रहा है, आयत नहीं मिल रहा है, यानी option four is the right answer. तो डाउट एकदम क्लियर हो गया हो गया दोस्तों। सिर्फ डाट को देखना है कि कौन कौन सी फिगर में मिला हुआ है, उसी हिसाब से आंसर को हमें ढूंढना रहता है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये भी फिगर से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, इसमें जल प्रतिबिंब देखना है। प्रश्न आकृति जो दी हुई है उसका जल प्रतिबिंब, देखिए जल प्रतिबिंब बनता कैसे है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई आकृति दी हुई, जैसे ये त्रिभुज दिया हुआ है, ठीक है, इसका जल प्रतिबिंब हमें बनाना है। यहाँ पे हमारा जल है, ठीक है, इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा। तो जल प्रतिबिंब में फिगर जो है लेफ्ट राइट नहीं चेंज होता है, ये दर्पण प्रतिबिंब। जल प्रतिबिंब में मैं बता चुका हूँ कि ये लंबवत इस तरीके से चेंज है, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर हो जाएगा। यानी कि अगर ये त्रिभुज का जल प्रतिबिंब बनेगा तो ये ऐसे उलट जाएगा, फिर बिल्कुल क्या होता है, पलट जाता है 180 डिग्री ऊपर से नीचे चेंज होता है। क्या, ऊपर से नीचे। अब यहाँ पर प्रश्न आकृति पर ध्यान दीजिए आप, प्रश्न आकृति जो है ये जब चेंज होगी तो ये एक वाला जो आपका डाइस है, डाइस की आकृति है, तो ये नीचे आ जाएगा। चलिए देखते हैं, चलिए यहाँ पे नीचे आ गया तो क्या ये सही हो जाएगा। एक चीज़ और ध्यान देनी है, वो क्या चीज़ ध्यान देनी है, ये साथ साथ ये जो तीन है वो नीचे वाले हिस्से में पड़ेगा, न कि ऊपर ही वाले में। ये भी तो ऊपर से नीचे होगा, जब ये होगा तो पूरा का पूरा जब हिस्सा होगा तो ये आपका बिल्कुल नीचे आ जाएगा। इसमें कहाँ है, यहाँ पे है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। अब दूसरा देखिए, दूसरे में देखिए तीन नंबर आपका देखिए यहाँ था, जब जल प्रतिबिंब बनेगा तो तीन नंबर बिल्कुल ऐसे पलटेगा तो यहाँ पे तीन नंबर आ जाएगा, एकदम सही है। अब पाँच नंबर यहाँ पे, दो नंबर यहाँ पे, ऐसे ही जब नीचे वाला ये दो, दो डाइस है इसको भी पलटेंगे तो यहाँ पे तीन यहाँ पे आ जाएगा, छः यहाँ पे एक बिल्कुल सही है, चार यहाँ पे आ जाएगा, छः बिल्कुल सही है, यानी option two is the right answer. Clear, आपको समझ में आएगा, बहुत ईजी है दोस्तों। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये आपका काउंटिंग फिगर का क्वेश्चन है, लेकिन देखिए कह क्या रहा है उसको पहले समझिए। कह रहा है कि नौ इकाई त्रिज्या वाले वृत्त, यानी कि यहाँ पे नौ ठो आपको वृत्त दिख रहा है, निम्नलिखित चित्र के अनुरूप रखे गए, यानी कि ऐसे जो चित्र है वैसे ही रखे गए तथा उनके केंद्रों को क्षैतिजतः उदग्रत एवं विकर्णत जोड़ा गया है, यानी कि जो इसके आपके बिंदु दिख रहे हैं ये केंद्र में, इनको कह रहा है कि क्षैतिजता जोड़ा गया है। चलिए उसको जोड़ते जैसे वो कहा है, क्षैतिजता जोड़ दिया गया है, उदरता जोड़ दिया गया है और विकर्णता, यानी कि इनके विकर्णों को भी जोड़ा गया है, क्षैतिज ऊर्ध्वाधर सारी चीज़ें जोड़ी गई, तो हर तरफ से हम जोड़ेंगे। अब इनके विकर्णों को भी जोड़ लेते हैं, तो इस तरीके से आप जोड़िए सारे विकर्णों को। अब इस तरीके से जुड़ गया, अभी आपका बचा हुआ इस तरीके से भी जोड़ा गया है, तो हम सारी चीज़ें जोड़ लेंगे, ठीक है। इस तरीके से ऐड करने के बाद देखेंगे कि इसमें वर्ग कैसे बन रहा है। इस तरीके से हमने सारे बिंदुओं को जोड़ लिया, ठीक है। क्षैतिजता, उदग्रता और विकर्णता हमने बिंदुओं को जोड़ दिया, कहीं से अब बिंदु एक दूसरे नहीं जोड़ पाएंगे, इसलिए कि चारों तरफ से हमने जोड़ दिया है। तब बनने वाले वर्गों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब इसमें बनने वाले वर्गों की संख्या पूछ रहा है। अब वर्ग कहाँ बन रहे हैं आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं? देखिए ये वर्ग बन रहा है, ये वर्ग बन रहा है, इस तरीके से अंदर भी बन रहे हैं बाहर भी बन रहे हैं। तो कैसे इसको निकालेंगे? बहुत ईजी है दोस्तों। देखिए जब भी ऐसा फिगर रहे और इसमें प्लस बने, मैं नेक्स्ट वीडियो पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि इसमें पांच वर्ग होते हैं। कैसे, इसका तरीका भी होता है, ऐसे भी गिन सकते हैं, एक दो तीन चार, एक बड़ा वाला पाँच, ठीक है। ये तो सिंपल है, और भी बहुत सारे ट्रिक होते हैं, तो पिछली वीडियो को देख लीजिएगा, सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो अगर ऐसा है तो ये तो सिंपल है, इसमें ऐसे ही की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा हार्ड की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे फिगर में पाँच बनेंगे। अब कहेंगे कि इसमें कैसा फिगर इस टाइप का कहाँ दिख रहा है, मैं कहूँ कि यहाँ पे देखिए ये आपका फिगर है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे इस तरीके से प्लस बन रहा है, तो चलिए इसमें पाँच हो गए। और फिगर कहाँ है? अब यहाँ पर थोड़ा सा इसको घुमाइए, आप इस फिगर को अपने दिमाग में घुमाइए तो आपको ऐसा फिगर आपको दिख रहा होगा। देखिए ये आपका वर्ग है और इसमें भी ऐसे प्लस है, बीच में अंदर क्या है, ऐसे ही वर्ग है, प्लस है, इसमें भी पाँच हो गए, तो पाँच पाँच दस, option four is the right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसका आंसर कमेंट कीजिए। देखिए आपको आ रहा है, कह रहा है कि जिला विकासखंड संकुल। विकासखंड आप जानते हैं पंचायतों को जोड़ करके बनाया जाता है, और संकुल जो होता है ये आपके जो है गांव के जो स्कूल होते हैं उसमें उसका जो है एक सिस्टम होता है, वही संकुल होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें विकासखंड और संकुल जो है ये सभी ज़िले के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं? ज़िले के अंतर्गत आते हैं। तो अगर हम ये बड़ा सा ज़िला वाला बना दें तो चूंकि इसमें संकुल में कन्फ्यूज़न रहती है, विकासखंड तो आप जानते हैं पंचायतों को जोड़कर, अब पंचायत किसमें होती है, ज़िले में ही होती है, उन्हीं को जोड़ करके विकासखंड बनाया जाता है। संकुल में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक तो मान लीजिए कि केमिस्ट्री में भी इस टाइप के जो है वर्ड मिलेंगे देखने को, लेकिन अधिकतर यहाँ पर जो प्राइमरी स्कूल होते हैं, जूनियर स्कूल होते हैं जो सरकारी, उसमें कुछ सिस्टम एक होता है, ठीक है, वही आपका संकुल कहलाता है। तो ये भी ज़िले के अंतर्गत ही आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे उसी की बात हो रही है, वो केमिस्ट्री वाले की नहीं बात हो रही है। तो यहाँ पे हमने ज़िला बना लिया और ज़िले के अंतर्गत ये जो विकास खंड है वो आता है। क्या है? विकास, विकास खंड आता है, और साथ साथ ये आपका संकुल हो गया। तो इस टाइप का आपका फिगर बन जाएगा। तो इसमें अगर कंफ्यूजन नहीं मालूम रहेगा संकुल विकास खंड क्या होता है तो बना ही नहीं पाएंगे डायग्राम। तो option one is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
सभी क्वेश्चन दोस्तों एक से बढ़कर एक है, यूनिक क्वेश्चन है। अब इसको कीजिए इनइक्वालिटी असमानता का क्वेश्चन, जो कि आपको गणितीय संक्रिया के अंतर्गत ही आता है। ये भी कैसे करेंगे इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए इसमें कथन दिया रहता है, जैसे आप पढ़ते हैं वो सिलोजिज्म न्याय और निगमन का, सेम चीज़ वही है, बस उसमें डायग्राम बना करके बात की जाती है और इसमें इशारों इशारों में बात होगी। कैसे इशारों इशारों में बात होगी, इसमें कुछ चिन्ह का प्रयोग रहता है। जैसे कथन में दिया वो वी और is less than equals to E बराबर, फिर जो है less than equals to greater, तो यही सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो इसको समझते हैं क्या है ये। जैसे यहाँ पे इसको क्या कहेंगे, यहाँ पे इसको क्या कहेंगे, इसको क्या कहेंगे, एक क्वेश्चन में सारी चीज़ें बता दूंगा दोस्तों, और आइंदा ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो आप सेकेंडों में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये क्या है, इनको हम समझेंगे गेट की तरह। किसकी तरह, गेट की तरह। तो जब इधर से जाएगा कोई बंदा, जैसे मान लीजिए कि ई है और इधर से जाना चाहे तो क्या उस पार चला जाएगा? बिल्कुल नहीं जाएगा, क्योंकि ये मुंह बंद है। मुंह बंद रहेगा तो वो उस पार नहीं निकल पाएगा। क्या उस पार नहीं निकल पाएगा। अगर ई इधर से जाना चाहे तो क्या चला जाएगा इस वाले में, दूसरे में? बिल्कुल चला जाएगा, ये इस पार चला जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मुंह खुला हुआ है। जब मुंह खुला हुआ है इसका मतलब ये गेट है, यहाँ पे गेट बंद है, यहाँ पे गेट खुला हुआ है, तो वो चला जाएगा। सेम ऐसे ही यहाँ पर अगर इस तरीके का सिर्फ लेस देन है तो ई क्या चला जाएगा? नहीं जा पाएगा, क्योंकि गेट बंद है तो उस पार नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पे ई चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा, क्योंकि गेट खुला हुआ है, वो उस पार जाएगा, निकल जाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा कि ई चला जाएगा, बिल्कुल चला जाएगा, ये इस पार से भी जा कर के उस पार निकल जाएगा और इस पार से भी जा कर के इस पार निकल जाएगा, क्योंकि दोनों तरफ से ये गेट खुला हुआ है। बराबर वाले में क्या है, दोनों तरफ से रास्ता आने जाने का है। आपने यहाँ पे कुछ चीज़ें नोट की कि यहाँ पर देखिए एक तरफ से हम ये जो बंद है इधर से नहीं जा सकते, लेकिन इधर से जा सकते हैं, उस पार निकल सकते हैं। यानी जिधर से मुंह खुला रहेगा, समझ लीजिए एक गेट की तरह समझिए, दरवाजे की तरह, जिधर से मुंह खुला है वो बंदा वो उधर से पार हो सकता है, लेकिन जिधर से बंद है नहीं पार हो सकता। इसी चीज़ को अपने दिमाग में बैठाइए। लेकिन बराबर वाला जो चिन्ह होता है वो दोनों तरफ से आर या पार आ जा सकते हैं। अब इसी कंसेप्ट पे ही हम इसको सॉल्व करेंगे। और साथ साथ एक चीज़ और देखिए क्या है कि जब भी अगर इस टाइप का रहेगा, इस टाइप का, तो क्या ई इस पार तो निकल जाएगा, लेकिन साथ साथ जिस, जिस जिस दरवाजे से जाएगा वो वैसा ही दरवाज़ा ऐसा ही ग्रेटर देन इक्वल्स टू का होना चाहिए। सभी दरवाजे क्या होने चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल्स टू वाले ही सेम दरवाजे होने चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर अगर इस टाइप का हो, जैसे इसमें भी निकल जाएगा, सिर्फ एक ग्रेटर देन का हो, तो इसमें सिर्फ एक ही अगर ऐसा दरवाज़ा रहेगा तब भी वो सही हो जाएगा। कैसे, अब क्वेश्चन करेंगे, थोड़ा भी डाउट क्लियर होगा। देखिए कह रहा कि v is less than equals to E, कथन कह रहा बराबर u is less than x is greater than a।
तो अब निष्कर्ष कह रहा है, हमें देखना है निष्कर्ष कौन सा सही है, कैसे इसको चेक करते हैं वो देखिए। अभी सेकेंड में कर लेंगे दोस्तों। पहला निष्कर्ष कह रहा है x is greater than equals to v, यानी कह रहा है कि एक्स जो है निकल के वी बन जाएगा, यानी एक्स वी के पास चला जाएगा। एक तरीके से कहने का मतलब ये है, क्योंकि मुंह खुला हुआ है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मुंह खुला हुआ है तो we x जो है वी के पास चला जाएगा। निष्कर्ष कह रहा है कि एक्स वी के पास चला जाएगा, तो हमें चेक करना है क्या ऐसा मुमकिन है एक्स वी के पास चला जाएगा, तो हम कथन से चेक करेंगे। अब एक्स को ढूंढेंगे, एक्स कहाँ पे, यहाँ पे है। अगर एक्स को देखेंगे तो ये आपका मुंह खुला हुआ है बिल्कुल, तो ये जाएगा तो यू के पास चला जाएगा। किसके पास, यू के पास। अभी वी के पास नहीं जा रहा है, तो क्या यू जो है यू के पास गया तो यू क्या वी ई के पास चला जाएगा? बिल्कुल चला जाएगा, क्योंकि इक्वल्स टू का निशान है, तो ये आर पार वैसे ही चला जाएगा, इधर से भी उधर से भी। तो चूंकि हमें जाना ई के पास, ई के पास जाने के बाद अब देखिए ई क्या वी के पास चला जाएगा? बिल्कुल चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भी दोस्तों मुंह खुला हुआ है, ये ई के पास चला जाएगा। तो एक्स जो है यू के पास गया, यू ई के पास गया और ई जो है वी के पास गया, यानी एक्स वी के पास चला जाएगा। इस तरीके से यहाँ से यहाँ से यहाँ से जाते जाते कहीं पे रुकावट नहीं होगी, कहीं पे दरवाज़ा बंद नहीं मिल रहा है। और साथ साथ मैंने क्या कहा कि सारे चिन्ह अगर ये equal greater than equals to या लेस देन इक्वल्स टू का चिन्ह है और पार हो रहे हैं तो सभी चिन्ह वैसे ही, देखिए सभी बराबर वाले को छोड़ दीजिए, ये दोनों चिन्ह क्या हैं, ऐसे ही हैं, ठीक है। यानी एक्स गया इस तरीके से और यू के पास गया, यू क्या हुआ बराबर के पास, उस पार ई के पास गया, और ई के पास जो है ज़रूरी नहीं कि डायरेक्ट चले जाएं, ऐसे ही स्टेप वाइज भी जाएंगे, बस चले जाने चाहिए यहाँ तक। यहाँ तक एक्स को वी तक पहुँचना था वो चला गया, एक दर एक, एक दरवाज़ा खोल करके एक दरवाज़ा, एक दरवाज़ा, एक दरवाज़ा, ऐसे करते करते चला गया। चलिए पहला निष्कर्ष आपका क्या हुआ, सत्य साबित हो गया। पहला उसने कहा कि एक्स वी के पास चला जाएगा, तो हमने निकाल लिया कि हाँ एक्स जो है वी के पास चला जाएगा। कोई डाउट, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होगी दिक्कत कोई भी। तो चलिए पहला निष्कर्ष आपका सही है। अब दूसरा कह रहा है, देखिए जिधर से मुंह खुला रहेगा उधर से देखेंगे, ये नहीं देखेंगे कि ई ए के, ई के, ए जो है ई के पास जाएगा, नहीं, हमें देखना है, देखिए ई जो है ए के पास जाएगा। देखिए मुंह जिधर का खुला रहेगा, फॉर एग्जांपल ई कह रहा है इस तरीके से दिया हुआ है, तो हम ये नहीं कहेंगे कि ए क्या ई के पास जाएगा, नहीं नहीं ऐसा नहीं कहना, क्योंकि ये बंद है वैसे ही नहीं जा पाएगा। जिधर का मुंह खुला रहेगा हम इस तरीके से क्वेश्चन को देखेंगे कि ई जो है ए के पास चला जाएगा, क्योंकि ये देखिए इधर से जाएगा तो ई जो है ए के पास चला जाएगा, ये निष्कर्ष कह रहा है। तो अब हमें कथन से चेक करना कि क्या ऐसा मुमकिन है, तो हम को कथन में देखेंगे ई कहाँ है और ए कहाँ है। ई यहाँ पर है और ए यहाँ पर, हमें पहुँचाना है कहाँ पे, ई को ए तक। ए तक पहुँचा पाएंगे। देखिए अगर हम ई को देखें तो ये यू पर चला जाएगा, क्यों चला जाएगा, यहाँ पे इक्वल्स टू का है, तो मैंने अभी बताया कि यहाँ पे क्या है, आर पर चला जाएगा, क्लियर है, तो यू के पास चला जाएगा। लेकिन एक्स के पास जाने के लिए भी दरवाज़ा खुला होना चाहिए, जो कि यहाँ पे देखेंगे इक्वल्स टू है, ये बंद है, ये बंद है दोस्तों, इधर से मुंह बंद है, आप जानते हैं जिधर से मुंह बंद रहता है वो उस पार यू जो है एक्स के पास नहीं पहुंच पाएगा, तो ये निष्कर्ष आपका गलत हो जाएगा। इस तरीके से चेक करते हैं, यानी केवल निष्कर्ष एक सत्य है, यदि केवल निष्कर्ष एक सत्य, option one is the right answer. थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग था दोस्तों, लेकिन इसको अगर आप समझ गए होंगे, नहीं समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा, इस पर पूरी मैं एक वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहे यदि नौ गुणे तीन प्लस आठ बराबर चौबीस codingdecoding का दस गुणे दो प्लस सात बराबर पैंतीस तथा आठ गुणे चालीस प्लस थ्री बराबर छः हो तो बारह गुणे चार प्लस तीन बराबर क्या होगा। सिर्फ हमें एक से दो की ज़रूरत थी, ये एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा पार्ट है, इसकी हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी लॉजिक को समझने के लिए। एक होता है चेक करने के लिए, दूसरा होता है इसको कंफर्म करने के लिए, बाकी उसको हम फिर यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, इतना ही काफ़ी है। तो चलिए नौ गुणे तीन प्लस आठ बराबर चौबीस आया कैसे, ज़रा कमेंट कीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कि दस गुणे दो प्लस सात बराबर कैसे पैंतीस आएगा। तो फटाक देना पहले बताइए कैसे आएगा। नौ गुणे तीन, अगर हम चिन्हों को बदल दें, किसको, चिन्हों को, यानी गुणे की जगह अगर भाग कर दें और प्लस की जगह अगर हम गुणा कर दें तो देखिए पहले बोर्ड मास कहता है भाग दीजिए तो तीन तरीके नौ, आठ तरीके चौबीस आ गया। चलिए इसी को इसमें भी अप्लाई कर देते हैं, यानी गुणे की जगह भाग कर दें और प्लस की जगह गुणा कर दें तो पैंतीस आ जाएगा। देखिए इसमें पहले भाग दीजिए, पाँच गुणे सात पैंतीस, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसका आंसर आप ही को कमेंट करना है, कमेंट कीजिए, फटाक देना इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर भी क्या है, मिसिंग नंबर वाला, इसका भी आंसर आप ही को कमेंट करना है, बस मैं लॉजिक समझा देता हूँ। ये कह रहा है कि सात है, देखिए जब बड़ी गिनती को ढूंढना है और छोटी गिनती को, तो बड़ी गिनतियाँ आपको यहाँ पर देखिए संख्याएं यहाँ पर दिख रही होंगी बीच में, तो इसका मतलब सात और चार से बना है, चार नौ से बना है बारह, सात चार से बना है चौदह और छः मिसिंग नंबर से चौबीस बना है। सात और चार से चौदह आया कैसे, तो अगर हम सात और चार का गुणा कर दें तो आप कहेंगे अट्ठाईस आएगा, और यहाँ पे चौदह है तो दो से ज़बरदस्ती भाग दीजिए चौदह आ जाएगा। चलिए ठीक है। ऐसे ही चार और नौ से बना है बारह, तो अगर इनका हम गुणा करते तो छत्तीस आएगा, और इसमें जैसे दो से भाग दिए इसमें भी दो से भाग देंगे तो दोस्तों ये तो कुछ और आ रहा है, अट्ठारह आ रहा है, आना चाहिए बारह। मैं कहूँ कि मत कीजिए, ज़बरदस्ती तीन से इसमें भाग दीजिए तो आ जाएगा बारह। चलिए ठीक है, यानी एक में दो से भाग दिए, एक में तीन से भाग दिए, तो नेक्स्ट में किससे भाग देंगे, चार से, यानी कि छः, इसको एक्स मान लीजिए, यानी छः गुणे एक्स बटे में क्या करेंगे, चार बराबर आपका चौबीस होगा। क्लियर है। अब इस समीकरण को हल करके एक्स का मान निकालिए और आंसर को कमेंट कीजिए। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्तों। चलिए चलते हैं नेक्स्ट में। यहाँ पर भी आपको दोस्तों कमेंट ही करना है आंसर को, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है कि दो है, दो है, तीन है, बारह है, यानी कि दो दो तीन से ही बारह बना हुआ है, इतना तो क्लियर होगा। छोटी संख्या से ही बड़ी संख्या बनती है। दो तीन पाँच से तीस बना है, पाँच एक माइनस एक से माइनस पाँच बना, कैसे बना है देखिए। अगर हम देखते हैं दोस्तों, इसकी लॉजिक को समझते हैं तो बहुत ईजी है, बहुत ईजी क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए देखिए, दो दूना के चार तीन बारह, यानी सबका आपस में गुणा करने पर बारह आ गया। ऐसे दो तीन छः, पाँच तीस, सबका आपस में गुणा करने पर तीस आ गया। ऐसे पाँच करने पाँच में माइनस, देखिए पाँच गुणे एक गुणे माइनस एक करेंगे तो माइनस पाँच आएगा कि नहीं, जैसे पाँच करने पाँच आ गया गुणे माइनस वन, माइनस का ही टेंशन था इसमें और कुछ था नहीं, तो यहाँ पर जब गुणा करेंगे तो माइनस फाइव आएगा, फाइव का माइनस वन में गुणा करेंगे तो माइनस फाइव आएगा। यही ट्रिक दोस्तों लगा करके इसका भी आंसर आपको कमेंट कर देना है। नेक्स्ट, यहाँ पर आ गया codingdecoding का क्वेश्चन, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है। कह रहा है कि किसी भाषा में जोन को 25, 14, 13, 4 लिखा जाता है तो उसी भाषा में ड्रोन को कैसे लिखाते हैं। जोन को कह रहा है, जोन को 25, 14, 13, 4 लिखा गया, क्या 25, तो कह रहा है कि ड्रोन को क्या लिखा जाएगा। पहले इसमें कंसेप्ट लॉजिक समझ लेते हैं कि कैसे जो है ये लिखा गया नंबर जोन की जगह। तो अगर आपको ए टू जेड नंबर याद है 1 से 26 तक, जो कि हर वीडियो में मैं रिकमेंड करता हूं कि याद कर लीजिए, नहीं याद कर पा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, बस 20-25 क्वेश्चन कर डालिए, आप ऑटोमेटिकली आपको याद हो जाएगा। मैंने भी याद नहीं किया, रटाने रटने के लिए तो मैं वैसे ही खिलाफ रहता हूँ। तो अब चलिए यहाँ पर देखिए, जेड आता है 26वें नंबर पर, ओ आता है 15वें नंबर पर, एन 14वें पर, ई 5वें नंबर पर। यहाँ पर जेड 26वें नंबर पर आता है, लिखा है 25, ओ 15वें नंबर पर आता है, लिखा है 14, एन 14वें नंबर पर आता है, लिखा है 13, ई 5वें नंबर पर आता है, लिखा है 4, यानी कि एक एक नंबर को घटा दिया है, 26 में से एक घटा के 5। चलिए वही ट्रिक अप्लाई करते हैं, डी आपका 4, आर आपका 18 और दोस्तों ओ आपका 15, एन 14, ई 5। तो क्या करेंगे, 4 की जगह 3 लिख देंगे, आर की जगह 17 लिख देंगे और यहाँ पे डैश बनाते जाइए, 15 की जगह 14 लिख देंगे, 14 की जगह 13 लिख देंगे और ई 5 है तो 4 लिख देंगे। तो अब देखिए कहाँ आपका दिख रहा है, 3 17 14 13 4, option 1 is the right answer. दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी, मिलेंगे शानदार धमाकेदार के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।